नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अरिंदम। तो चलिए देखिए, काल है निफ्टी का एक्सपायरी, तो आज कैसे देखा हम लोग कि 121 पॉइंट ऊपर में जाके एक क्लोज किया और देखिए 0.62% का ऊपर में जाके क्लोज किया। देखिए जहां पे क्लोज किया ना, एक बहुत ही बेहतरीन एक रेजिस्टेंस का जोन है। कहां पे? 19,888 में यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन है। ये रेजिस्टेंस को काल निकल दिया तो समझो कि एक बहुत ही बेहतरीन एक मूवमेंट हो सकता है और कल का एक्सपायरी मालामाल हो सकते हैं। तो वहां पे आप लोग कहां तक जा सकते हैं? 20,122 तक, यहां तक जाने का संभावना बन सकते हैं। जब इसको तोड़ेगा तब 19,088 को तोड़ेगा तब यहां तक का टारगेट हमारा बन सकता है। ठीक है, यहाँ पे और यहाँ पे टारगेट हमारा बन सकता है। तो देखते हैं यहाँ तक जा पाएगा क्या नहीं, कल कैसे होगा। तो चलिए पहले देख लेते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों के पास एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करिए, 100 लाइक का उम्मीद है हम आपसे। और उसके साथ साथ आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर दबा दीजिए। चलिए आप देख लेते हैं कि 15 मिनट्स को कैंडल में हम लोग जाएंगे तब आपको पता लगेगा। उसके बाद बैंक निफ्टी का एनालिसिस मैं करता हूं, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे देखेंगे बार बार क्या हुआ। आज का जो निफ्टी था, निफ्टी बहुत ही बेहतरीन तरीके से था और थोड़े बहुत साइडवेज था। साइडवेज क्यों था? क्योंकि काल है एक्सपायरी, तो एक्सपायरी का एक थोड़े बहुत मूवमेंट काल के लिए ये जमा हो रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे तो 19,800 में ज्यादा से ज्यादा कॉल और पुट बहुत ही ज्यादा तरीके से यहाँ पे सेल भी हुआ है और बाय भी हुआ है। तो उसके साथ साथ देखेंगे आपको एफआईआई देखेंगे, कल के लिए आपको एफआईआई देखेंगे। एफआईआई क्या था? ये बुलिश में था, ठीक है। और उसके साथ साथ जो डीआई है वो तो बुलिश में ही है। डीआई का जो एफएनओ में कोई ये नहीं है, मतलब कोई भी डीआई का जो एफएनओ में कोई भी मतलब ऐसे नहीं होता है। उसके साथ साथ पब्लिक और रिटेलर जो ट्रेडर है, पब्लिक का जो ट्रेड है वो था नेगेटिव। तो इसलिए मैंने कल ही बातचीत किया था, मेरा जो बंगाली चैनल है तो उसमें मैंने बताया था कि देखिए पब्लिक जब नेगेटिव होता है उसके मतलब एक रीजन होता है कि मार्केट को आप ही जाना चाहिए, क्योंकि एफआईआई बुलिश था, डीआई बुलिश था, तो उसके साथ ये भी बुलिश होना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो ऐसे ही होता है। देखिए मार्केट का कुछ सिनारियो होता है, तो जो सिनारियो हमको बार बार दोहराते हैं कि जो मार्केट का सिनारियो क्या होने वाला है, मार्केट का मतलब एक्सपेक्टेशन क्या होने वाला है, तो हम लोग इससे ही पकड़ लेते हैं। तो देखिए काल का जब भी मतलब 19,888 इसको निकलेगा ना, तब एक बड़ा मूवमेंट आ सकता है। और उसके पहले उसको जाने तक हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे कैसे रिएक्ट करता है, उसके बाद ये तोड़ेगा तब यहाँ तक का टारगेट फिर से बन सकता है। देखिए 19,555 तक, तो 555 ये सॉरी 19,844 इसको तोड़ेगा तब हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा ये। उसके बाद हमारा दूसरा टारगेट जो होगा वो होगा 19,955, ओके। उसके बाद हमारा तीसरा जो टारगेट होगा वो होगा 20,022।
तो ये हमारा टारगेट बन सकता है, ठीक है। तो इसके ऊपर हम लोग देख सकते हैं। उसके बाद चलिए आज बैंक निफ्टी का कैसे ट्रेड हुआ और बैंक निफ्टी में हम लोग कल क्या कर सकते हैं। तो हम लोग बैंक निफ्टी में जाएंगे तो बैंक निफ्टी में देखिए बार बार मैंने इसी के बारे में आज बात किया था कि जब लाइव ट्रेड कर रहा था उस टाइम मैंने क्या बात किया था कि इसको निकलने दीजिए, उसके बाद ही होगा। देखिए बार बार मैं क्या बोलता हूं कि 44,533 जाने के बाद बड़ा मूवमेंट आ सकता है, ठीक है। 33 पॉइंट हम लोग लेते हैं। लेकिन आज क्यों बोला आपको कि नहीं, आज 44,544 इसको जाने के बाद इसके ऊपर क्लोज होने दीजिए, उसके बाद ही आपको पता लगेगा, 533 के बाद नहीं। क्यों बोला? देखिए मार्केट का सिनेरियो आपको पकड़ना चाहिए। देखिए आज क्या हो, काल ये बन सकता है, काल एक कप एंड हैंडल यहाँ पे अच्छे तरीके से बन रहा है तो काल इसका मूवमेंट दे सकते हैं। लेकिन आज क्या हुआ, जो सबसे ज्यादा शॉर्ट्स था, देखिए शॉर्ट्स कहाँ पे सबसे ज्यादा था, आपको यहाँ पे जाने पड़ेगा, ठीक है ना। देखिए 1 करोड़ 48 लाख का जो भी शॉर्ट्स था वो पहले 2 लाख का, माने 2 करोड़ का शॉर्ट्स था, ठीक है, वो कम होके ऐसे हुआ। तो देखिए शॉर्ट्स बहुत ही ज्यादा भर भर के शॉर्ट्स किया है, मतलब 44,500 को। तो इसको पहले देखना चाहिए कि कहाँ पे कैसे होता है। आप लोग क्या करते हैं कि आप लोग ये सब देखते नहीं है, जब देखेंगे तब आपको पता लग जाएगा कि कैसे कैसे ट्रेड बनता है। तो ट्रेड बनाना उतना ज्यादा आसान नहीं होता है। देखिए मैंने क्यों बोला आज लाइव ट्रेडिंग को आज जाके देखेंगे, इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि कैसे ट्रेड होता है। मैंने क्या बोला कि इसको निकलेगा तो एक बड़ा मूवमेंट, यहाँ पे एक मूवमेंट ले लिया, उसके बाद मैंने फिर से मुड़ के भी नहीं देखा क्योंकि यहाँ पे एक थोड़े बहुत अच्छा प्रॉफिट बन गया, यहाँ पे प्रॉफिट बन गया, यहाँ पे प्रॉफिट बन गया, और क्या चाहिए मेरे को, और कुछ नहीं। मैं तीन तीन ट्रेड से ज्यादा मैं ट्रेड लेता नहीं हूं। तो उसके बाद क्या किया, यहाँ पे जाके फिर से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आके एक क्या किया, एक इन्वर्टेड फ्लैग जैसा बनाया, ठीक है ना। उसके बाद फिर से गिरावट और यहां तक का गिरावट। देखिए मैंने क्या बोला कि आपको गिरावट कहां तक आ सकते हैं। मैंने आपको पहले क्या बोला कि ये क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे एक सपोर्ट जोन था, ठीक है। उसके बाद दूसरा सपोर्ट जोन मैंने यहीं पे बनाया। आपको बोला था ना कि 44,422, तो ये हमारा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन होगा। उसके बाद ये तोड़ता है तब एक मतलब 388 और 377 एक सपोर्ट जोन बन जाता। उसके बाद 366 तो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन था ही। तो इसको पहले देखना चाहिए। देखिए मैं कब तक बुलिश हूं, मैं जब यहां तक मैं इसको 15 मिनट्स में कर लेता हूं तब छोटा हो जाएगा और मेरे को भी समझने में अच्छा लगेगा। मतलब देखिए <clears throat> 44,222 इसको गिरने के बाद मैं थोड़ी बहुत कोशिश करूंगा कि हाँ मेरे को बीआरएस व्यू रखना चाहिए, लेकिन जब तक 44,088 इसको नहीं निकाला तब तक मैं उतना ज्यादा बीआरएस मूड में नहीं रहूंगा। मतलब 44,100 का जो भी है 100, इसको जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक मैंने बियरिश जो मेरा व्यू है वो मैं रखूंगा नहीं, क्योंकि एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन होगा। ये तो एक सपोर्ट जोन होगा ही, यहाँ से मैं थोड़ी बहुत क्वांटिटी ऐड करूंगा, क्योंकि जब मतलब कब सबसे ज़्यादा मैं ऐड करूंगा जब 44,100 का इसको ब्रेकडाउन देगा, तब मैं एक बड़ा क्वांटिटी में ऐड कर सकता हूं और उसके साथ साथ मैं ट्रेड कर सकता हूं, ठीक है। तो आपको शायद पता लग जाएगा होगा कि कैसे हम लोग कल एक्सपायरी का दिन, मतलब निफ्टी का जो एक्सपायरी है निफ्टी 50 का, तो उस एक्सपायरी में हम लोग कैसे काम कर सकते हैं, हम लोग कैसे देखते हैं इसको, इस ट्रेड को हम लोग कैसे ले सकते हैं। देखिए उसको पहले आप लोग देखिए, सीखिए, समझिए, नहीं तो आपको कुछ भी नहीं होगा। हर बात क्या करेंगे आप लोग, हर वक्त में आप लोग ट्रेड लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग पैसे लॉस करेंगे, ठीक है। इसको पहले सीखिए और उसके बाद जो कुछ भी होगा दिखा जाएगा। कल तो मैं लाइव रहूंगा, किसके किसको लाइव चाहिए प्लीज़ बता देना। हमारे लाइव को देखने के लिए आप आ जाना dr b trader में, और लाइव चाहिए तो प्लीज़ लाइव इसको कमेंट करके जाना, ठीक है। और उसके साथ साथ इस वीडियो को लाइक करके जाना, और कैसे लगता है हमारा जो भी एक्सपायरी का स्पेशल का हम लोग जो भी एनालिसिस करते हैं हर रोज, मतलब हर रोज मैं करूंगा, लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना, व्यू ज़्यादा नहीं आता है, तो इसलिए मैंने इस चैनल में उतना ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ। तो जब भी आप लोग व्यू दे देंगे, सब्सक्राइबर बेस बढ़ जाएंगे, तो उसके लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो जब भी बढ़ जाएगा मैं इस चैनल में भी हर रोज़ मैं लेके आऊँगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, और फिर मुलाकात होगा एक नया वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye.